दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ फुछा आगे बढ़ते हैं वो हमारे रसोही घर में एक चीज के वारे में बहुत बखान करते हैं बहुत बढ़ाई करते हैं वो यह कहते हैं कि जो लोग खाने के बाद पान खाते हैं चूना मिला कर वो जिन्दगी भर वात के रोगी होगे नहीं जो खाने के बाद पान खाते हैं चूना मिलाकर वो जिन्दगी भर वात के रोगे होगे नहीं माने चूना वो बोलते हैं सबसे वहतरीन वातनाशक औशदी है मैथी का दाना तो है ही चूना उससे थोड़ा एक डिगरी ऊपर है मैथी दाने से चूना सबसे अच्छी वातनाशक औशदी है चूने के बारे में बागवट जी का बहुत बहुत रिसर्च है बहुत रिसर्च है और वो ये कहते हैं कि ये भगवान की दी हुई प्रचंड मात्रा में अद्बुत ऐसी चीज है जो आपके बात के सब रोगों को दूर करेगी माने घुटने दुखते हैं, कमर दुखती है, कंदा दुखता, चूना खाई है फिर वो कहते हैं कि इतना ही नहीं शरीर में कैल्शियम जो है ना कैल्शियम ये एक घटक है, माइक्रो न्यूट्रियंट इसको कह सकते हैं अंग्रेजी में सुक्ष्म पोशक तत्व है ये कैल्शियम के बारे में जो गंभीर बात है आज के विग्यान के हिसाब से जो मैं कहना चाहता हूँ बागवत जी ने तो साड़े तीन hey jar साल पहले कह दिया आज का विग्यान उसको प्रूफ कर रहा है कन्फर्म कर रहा हो ये कि कैल्शियम की कमी अगर शरीर को है तो आपको 20 यों नहीं 20 यों बीमारियां आएंगे केल्शियम की कमी अगर है शरीर को तो पचासियों बीमारियां आएंगे क्या क्या आ सकता है हर तरह का दर्द आपको होगा हर तरह का मासपेशियों का दर्द, हड्डियों का दर्द, सब तरह का हड्डियों की जितनी विक्रतियां है वो सब केल्शियम की कमी से आएंगे हड्डियों के जितने रोग हैं वो सब केल्शियम की कमी से आएंगे फिर वो कहते हैं कि रक्त के बहुत सारे रोग केल्शियम की कमी से आते हैं रक्त के रोग खून की बीमारे फिर वो कहते हैं कि बहुत सारे कफ के रोग केल्शियम की कमी से आते हैं तो केल्शियम कम नहीं होने देना चाहिए, जो विग्यान आज का कहता है, आधुनिक विग्यान ये कहता है, कि केल्शियम वो माइक्रो न्यूट्रियंट है, वो सुक्ष्म पोशक्तत्त्त है, जिसके शरीर में रहने पर ही दूसरे सुक्ष्म पोशक्तत्त उप्योगी होते ह दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिर लाइक कमेंट और शेयर करें और हां हमारा Android एप डाउनलोड करना ना भूलें